विद्यार्थी मित्रों, संतवाणी इस कविता का जो पहला पद है वो संत मीराबाई का है। मीराबाई बचपन से ही भगवान श्री कृष्ण के प्रति अनुरक्त थी। प्रस्तुत पद मीराबाई की इसी भक्ति को दर्शाता है। मीराबाई अपने पद में कहती है कि पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, मैं तो अपने नारायण की अपही हो गई दासी रे। लोग कहे मीरा भई बावरी, न्यात कहे कुलनासी रे। विष का प्याला राणा जी भेजया, पीवत मीरा हासी रे। मीरा के प्रभु गिरधर नागर, सहज मिले अविनाशी रे। मीरा अपने पद की पहली पंक्ति में कहती है कि पग घुंघरू बांध मीरा नाची रे, यानी मीरा अपने पैरों में, अपने पग में घुंघरू बांध कर नाची। यहाँ जो शब्द पग आया है उस शब्द का अर्थ होता है पैर या पाँव। आगे मीरा कहती है कि मैं तो अपने नारायण की अपही हो गई दासी रे। मीरा पाँव में घुंघरू बांध कर नाचने का जो कारण बता रही है वो ये है कि मैं अपने नारायण की, यानी अपने प्रभु की, मीरा के जो प्रभु है वो श्री कृष्ण है, कन्हैया है। मीरा कहती है कि मैं अपने नारायण की अपही हो गई दासी रे, मैं अपने प्रभु की स्वयं ही दासी हो गई है। अपही का अर्थ होता है स्वयं। आगे मीरा कहती है, लोग कहे मीरा भी बावरी, न्यात कहे कुलनासी रे। मीरा के इस कार्य के कारण लोग मीरा को बावरी कहने लगे। बावरी का अर्थ होता है पागल। न्यात कहे कुलनासी रे, और मीरा के जो न्यात है, जो रिश्तेदार है, जो संबंधी है, वो उसे कुलनासी कहने लगे। कुलनासी का अर्थ होता है कुल का नाश करने वाली, कुल के नाम पर कलंक, और न्यात का अर्थ होता है संबंधी। आगे मीरा कहती है, विष का प्याला राणा जी भेजा, पीवत मीरा हांसी रे। राणा जी ने मीरा को मारने के लिए विष का प्याला भी भेजा, लेकिन मीरा श्री कृष्ण के प्रेम में उस विष के प्याले को भी हंसते हंसते पी गई। यहाँ जो शब्द आया है हांसी, उसका अर्थ होता है हंसते हंसते, और भेजा का अर्थ होता है भेजा। आगे मीरा कहती है कि मीरा के प्रभु गिरधर नागर, सहज मिले अविनाशी रे। मीरा कहती है कि मेरे जो प्रभु है, मेरे जो नाथ है, वो गिरधर है। गिरधर का अर्थ होता है पहाड़ों को उठाने वाले। मीरा कहती है कि मेरे प्रभु गिरधर है, पहाड़ों को उठाने वाले, और वो मुझे सहज मिल गए, और वो अविनाशी है। अविनाशी का अर्थ होता है जिसका कोई विनाश नहीं कर सकता।
मीरा अपने पद में आगे कहती है, दरस बिन दुखन लागे नयन, जब से तुम बिछुड़े प्रभु मोरे कबहू न पायो चैन। सबद सुनत मेरी छतिया कांपे, मीठे लागे बैन। बिरह कथा कासू कहूँ सजनी, बह गई करवत ऐन। कल न परत पल पल मग जोवत भई छमासी रैन। मीरा के प्रभु कबरे मिलोगे, दुख मेटन सुख देन। मीरा अपने पद में आगे कहती है कि हे प्रभु, तुम्हारे दर्शन के बिना अब मेरे नयन दुखने लगे हैं। तुम्हारी प्रतीक्षा में अब मेरे नयन दुखने लगे हैं। दरस का अर्थ होता है दर्शन और नयन यहाँ पर शब्द आया है उसका अर्थ होता है नयन या आँखें। मीरा आगे कहती है, जब से तुम बिछड़े प्रभु मोरे कबहू न पायो चैन। मेरे प्रभु तुम जब से मुझसे बिछड़ गए हो तब से मैंने कभी भी चैन नहीं पाया है। बिछड़े का अर्थ होता है बिछड़ना और कबहू न पायो चैन यानी मैंने कभी भी चैन नहीं पाया है। आगे मीरा कहती है, सबद सुनत मेरी छतियाँ कांपे, मीठे लागे बैन। हे प्रभु, जब मैं तुम्हारे शब्दों को याद करती हूँ, तुम्हारे वचनों को याद करती हूँ, तो मेरा हृदय सिहर उठता है, मेरा हृदय कांप उठता है। यहाँ पर जो शब्द शब्द आया है इसका अर्थ होता है शब्द या वचन। आगे मीरा कहती है, मीठे लागे बहन, और लोग जो मेरे संबंध में कड़वे बोल बोलते हैं वो कड़वे बोल भी मुझे मीठे लगते हैं। बिरह कथा कासू कहूँ सजनी, बह गई करवत ऐन। आगे मीरा कहती है अपनी सहेली से, अपनी सखी से कि सखी, मैं अपने प्रभु की बिरह कथा तुमसे कैसे कहूँ। बह गई करवत ऐन, मेरी जो रातें हैं वो करवट बदल बदल कर बीतती हैं। कल न परत पल पल मग जोवत भई छमासी रैन। मीरा कहती है कि इस बिरह के कारण मेरा एक एक पल जो है वो छः मास के बराबर है। यहाँ जो शब्द आया है छमासी, उसका अर्थ होता है छः मास, यानी इस जुदाई का जो एक पल है वो मेरे लिए छः माह के बराबर है। मीरा के प्रभु कबरे मिलोगे, दुख मेटन सुख देन। मीरा कहती है कि हे प्रभु, अब तुम मुझे कब मिलोगे, ये बिरह का समय कब समाप्त होगा, कब तुम मुझसे मिलोगे और तुम्हारे मिलने के बाद मेरे जो दुख है वो सुख में बदल जाएंगे।